Hey guys, welcome back to my YouTube channel दोस्तो आज मैं आपके लिए एक नया smart gadget लेकर आया हूँ जिसका नाम है, unique के तरफ से आता है smart tire inflator तो आज के वीडियो में मैं आपको इसका unboxing, review और testing करके बताऊंगा इसमें आपको proper हवा कैसे भरा जाता है, वो करके दिखाऊंगा तो वीडियो काफी ज़्यादा interesting होने वाला है तो hey guys, मेरा नाम है अनीस and you are watching सोलंकी जी टेकनिकल दोफ्तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सरी क्वेस्ट है अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो please like कर देना, subscribe कर देना और bell आइकन को और पर select कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए इसी प्रकार का वीडियो व्रोजाना लाते रहता हूँ और अगर आपको ये unique का smart tire inflator purchase करना होगा तो इसका buying link मैं आपको description में दे दिया हूँ आप description में जाकर इसको purchase कर सकते हैं तो चलिए अब हम करते हैं वीडियो को start तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपको ये कुछ इस प्रकार के packing में मिल जाता है packing काफी अच्छा होकर आया है जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको unique का branding मिल जाता है smart tire inflator आपको दिया गया है यहाँ पर जो इसका model number है वो है PT100 आप देख सकते हैं यहाँ पर PT100 आपको mention है back side की बात करें इसके side में तो आप देख सकते हैं up to 150 PSI pressure LED light design और braided inflator cable आपको मिल जाता है जो इसमें cable मिलता है वो braided quality का मिलता है 300 mm का और वहीं इसकी back side की बात करें तो आप देख सकते हैं back side में यहाँ पर आपको कितना कितना pressure डलने वाला है जैसे की car में 36 PSI motorcycle में 40 PSI bike में जो cycle है उसमें आपको 50 PSI और basketball में 8 PSI सारा कुछ यहाँ पर mention है और इसका manufacturing है मही 2023 का इसका और वहीं इसके इस side की बात करें इसका MRP की बात करें तो आप देख सकते हैं 4999 याने की 5000 रूपए में only 1 rupees कम इसका MRP है मैं आपको बताऊंगा कि मैंने इसको Amazon से कितने price में purchase किया वो video के last में देखेंगे तो चलिए मैं simply इसको open करता हूं जैसे हिए मैं need to open करते है आप देख सकते हिह आप का इस प्रकार का दिखाई देने वाला है जैसे की आप देख सकते हैं आपको इस प्रकार का दिखाई देने वाला है यह देख सकते हैं यह आपका user manual guidance come warranty card दोनों ही है यह देखिए warranty support आपको यहाँ पर मिल जाता है registered now for your benefit यहाँ पर आपको registered करना है ठीक है फिर इसमें आपको warranty एक साल का आपको warranty मिल जाएगा अब चलिए हम इसको simply बाहर निकालते हैं तो आप देख सकते हैं हमारा जो main product है यह कुछ इस प्रकार का है तो चलिए हम रखते हैं इसको side में और इसके अंदर में इसका कुछ accessories भी मिल जाता है box के अंदर में तो उ एक USB to type C केबल मिल जाता है इसको charging करने के लिए और आपको कुछ additional accessories मिल जाता है यह देख सकते हैं आपको कुछ accessories मिल जाता है जैसे कि football में हवा भरने के लिए बैलून फुल आने के लिए और cycle में हवा डानने के लिए तो यह आपको इसमें 4 accessories दिया गया है अलग से और इसम पाउच में भी carry कर सकते हैं तो इसलिए आपको इसमें पाउच भी दिया गया है जो की काफी अच्छे quality का है और यह सारा accessories और यह सारा कुछ पाउच में easily आ जाएगा ठीक है अब हम बात करते हैं हमारे main unit का जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको 1, 2, 3, 4, 5 बटन म लगेगा हवा भणने के लिए तो मैं आपको इसको simply लगा कर भी दिखा देता हूं यह देखिए यह कुछ ऐसे लगेगा यह देखिए उसके बाद यह जो हमारा ब्रेडेट केबल है इसमें installation हो गया है यहाँ पे आपको एक LED light मिलता है यहाँ पे आपको यह smart air inflator को charging करने के यहाँ पे आपको type c port मिल जाता है और यहाँ पे आपको USB port मिल जाता है जैसे कि आपको अपना mobile को charge करना है तो आप इसको has power bank भी use कर सकते हैं ठीक है यहाँ पे आपको air intake के लिए मिल जाता है बैक साइड में यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है इसके specification जो कि आपको box में मैंने दिखा दिया यहाँ पे लिखा था specification वही specification इसके back side में भी लिखा हुआ है तो चलिए मैं इसको simply on करता हूँ तो दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे हम on करते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाता है एक बड़ा सा display जिसका quality काफी bright है जैसे कि आप देख सकते हैं इससे M button जो यहाँ पे आपको मिलता है M से आप mode को select कर सकते हैं यह देखिए cycle mode, basketball mode, car, bike, cycle और football तो इससे आप mode को change कर सकते हैं जैसे ही mode आप change करेंगे इसमें automatic predefined इसमें pressure है PSI है वो automatic predefined हो जाता है ठीक है जैसे आपको temperature को up down करना है तो आप इससे up और इससे down कर सकते हैं यह देखिए यहाँ पे जो U है U को जैसे आप दबाएंगे तो यह देखिए यह आपका PSI, फिर BAR, फिर KPA, फिर KG, CM2 इससे में convert होता है ठीक है तो U से आपको जो इसका जो pressure unit है वो change होता है जो इसका unit है pressure का वो change होता है तो हम जो tear में भरते हैं वो PSI में भरते हैं तो PSIU में हमको इसक तो यह light जालू हो जाता है यह देखिए यह light और जैसे ही मैं यह U बटन को दबा के रखोंगा तो यह automatic बंज भी हो जाएगा यह देखिए ठीक है अब मैं आपको एक demo के तौर पे मैं इसको चालू करके दिखाता हूं तो देखिए यह कुछ इस प्रकार का आवाद करता है के बाद हम बाइक में डाल देते हैं प्रेशर जो यूनिट डालते हम डाल देते हैं 25 ठीक है हम 25 PSI डालते हैं तो चलिए मैं इसको simply open करता हूं और open करने के बाद हम इस पर फसा देते हैं अब मैं इसको simply चालू करता हूं तो आप खुद देखिएगा अब आप खुद तो आप हवा इसमें कुछ इस प्रकार से भर सकते हैं यह देखिए यह आटोमेटिक हवा हमने भर के दिखा दिया है यह देख सकते हवा भर चुका है टायर में आपको दिखाता तो आप अच्छे समझ में आपको आता नहीं लेकिन आप देख सकते हैं इसमें जो हवा है क्ल किया है 2399 रूपए में तो अगर आपको यह लेना होगा यह स्मार्ट गैजट जो कि टायर इंफलेटर है और यह बहुत ही यूसफुल गैजट है और यह वन आप परचेस कर सकते हैं मैं आपको डिस्क्रियپशन में दे दिये हूँ यही बताइए कर आप मिholते पाइए बाएगा होगा तो लाइक कर देना और इसे प्रिकार वृडियो फ्रोंजाना लाते रहता हूँ तो मिलते हैं ओन्हें आट बाई बाई टेक क्यार